नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Dinesh Pathak. देश में चुनाव आम है। अभी दिसंबर 2022 में गुजरात-हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव संपन्न हुए हैं, तो इस वर्ष राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक समेत नौ राज्यों में चुनाव होने हैं। Career mantra के इस अंक में भारत में चुनाव और संबंधित चुनौतियों की चर्चा करेंगे। यह भी कि आखिर आए दिन भारत निर्वाचन आयोग पर क्यों उठ जाती हैं उंगलियाँ। प्रतियोगी परीक्षा आयोजित करने वाली सभी संस्थाओं के लिए यह हमेशा से हॉट टॉपिक रहा है। भारतीय संविधान के संस्थापकों ने संसदीय लोकतंत्र की कल्पना भारत के लोकाचार, पृष्ठभूमि और आवश्यकताओं के लिए सबसे उपयुक्त राज्य व्यवस्था के रूप में की थी। उन्होंने लोकतांत्रिक प्रक्रिया में सभी वयस्क नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के समान भागीदारी की परिकल्पना की थी। भारत में चुनावों का आयोजन लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं, विधान परिषद, स्थानीय निकाय, ग्राम पंचायत, जिला पंचायत एवं ब्लॉक्स के सदस्यों के साथ ही राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन के लिए कराया जाता है। मौजूदा चुनाव प्रणाली कई चुनौतियों का सामना कर रही है जो इसकी स्वतंत्र एवं निष्पक्ष प्रकृति के बारे में संदेह उत्पन्न करती है। इसलिए यह जरूरी है कि इन मुद्दों की सावधानीपूर्वक जांच की जाए और इन्हें समग्र रूप से संबोधित किया जाए। भारत में चुनाव से संबंधित संवैधानिक प्रावधान क्या हैं, इसे जानते हैं। संविधान के अनुच्छेद 326 में प्रावधान है कि लोकसभा और प्रत्येक राज्य की विधानसभा के चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर आयोजित होंगे। अनुच्छेद 324 के अनुसार निर्वाचनों के लिए निर्वाचक नामावली यानी मतदाता सूची तैयार करने का और उन सभी निर्वाचनों के संचालन का नियंत्रण निर्वाचन आयोग में निहित होगा। अनुच्छेद दो के के तहत स्थानीय निकायों, पंचायतों और नगर निकायों के चुनाव की जिम्मेदारी राज्य चुनाव आयोगों पर है। भारत निर्वाचन आयोग की शक्तियाँ और जिम्मेदारियाँ। पूरे देश में निर्वाचन क्षेत्रों की क्षेत्रीय सीमाओं का निर्धारण, मतदाता सूची तैयार करना और समय-समय पर उन्हें संशोधित करना, चुनाव कार्यक्रमों और तिथियों की को अधिसूचित करना, नामांकन पत्रों की जाँच करना, राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना तथा उन्हें चुनाव चिन्ह आवंटित करना, जरूरत पड़ने पर किसी भी निर्वाचन क्षेत्र में उपचुनाव कराना, ये इनकी कुछ मुख्य जिम्मेदारियाँ हैं। आखिर क्या है स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव से जुड़ी चुनौतियाँ? चुनाव अभियानों के दौरान भांति-भांति के उपहारों, नकदी आदि की पेशकश की जाती है जो विशेष रूप से वंचित समूह के मतदाताओं को पक्षपाती बनाता है। ऐसे उपहारों से चुनाव प्रभावित होते हैं। इलेक्शन कमीशन के पास अपने अधिकारी कर्मचारी नहीं है। चुनाव के समय केंद्र और राज्य सरकारों पर निर्भर रहना पड़ता है। ये कर्मचारी सामान्य प्रशासन के साथ-साथ चुनावी व्यवस्था के लिए भी जिम्मेदार होते हैं, जो चुनावी प्रक्रिया को कम निष्पक्ष बनाता है।
आदर्श आचार संहिता को लागू करने और अन्य चुनाव संबंधी निर्णयों को जमीनी स्तर पर लागू करने के लिए भारत निर्वाचन आयोग की शक्तियों के बारे में स्पष्टता का अभाव है। राजनीतिक नैतिकता के मानकों में गिरावट के कारण booth capturing के कई दृष्टांत सामने आते रहे हैं। हाल के वर्षों में सोशल मीडिया एक ऐसे इको चैम्बर का निर्माण कर रहा है जहां लोग केवल उन्हीं दृष्टिकोणों को देखते हैं जिनसे वे सहमत होते हैं। सोशल मीडिया पर चलने वाले राजनीतिक अभियान कभी-कभी देश के विभिन्न हिस्सों में धार्मिक और सामाजिक तनाव पैदा कर देते हैं, जो निष्पक्ष चुनाव प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। भारत निर्वाचन आयोग की हाल की कुछ प्रमुख पहलें इस तरह हैं। व्यवस्थित मतदाता शिक्षा और चुनावी भागीदारी, आदर्श मतदान केंद्र की स्थापना, राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर सुगम चुनाव के लिए समिति, मतदाता सत्यापन कार्यक्रम, आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन की रिपोर्ट के लिए सी विजिल ऐप, पंजीकरण प्रक्रिया को आसान बनाने को मतदाता हेल्पलाइन, दिव्यांग सारथी और दिव्यांग डोली। कैसी हो आगे की राह, ये जानना बहुत जरूरी है। लोकतंत्र में सभी दलों के लिए समानता की मांग की जाती है और स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव उन अवसरों को सुनिश्चित करते हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि अल्पसंख्यक राजनीतिक अभियानों पर भी समान ध्यान दिया जाए, राजनीतिक उद्देश्यों हेतु सोशल मीडिया के उपयोग के संबंध में कठोर मानदंड स्थापित किए जाने चाहिए। भारत निर्वाचन आयोग को यह सुनिश्चित करने के लिए ठोस प्रयास करना होगा कि चुनाव में सत्तारूढ़ दल को अन्य दलों की तुलना में अनुचित लाभ प्राप्त न हो। राष्ट्रीय कानूनों के अनुरूप चुनावी अभियानों के संदर्भ में व्यक्तिगत डेटा के उपयोग पर नियंत्रण सुनिश्चित करने की व्यवस्था करनी होगी। स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव आयोजित कराने के साथ ही निर्वाचन आयोग को आवश्यक बुनियादी ढांचा एवं सुविधाएं प्रदान करके विशेष रूप से दिव्यांगजनों के लिए सहभागी, सुगम और समावेशी चुनाव सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाने चाहिए। राजनीतिक दलों एवं उम्मीदवारों के मार्गदर्शन के लिए आदर्श आचार संहिता का पालन जरूरी है। इसके लिए इसे संवैधानिक यानी स्टैट्यूटरी समर्थन दिया जाना चाहिए ताकि सूचना संपन्न मतदाता व्यवहार में हेरफेर को रोकने के लिए आगे आएं। चुनाव सुधार पर विधि आयोग की 255वीं रिपोर्ट में लोकसभा, राज्यसभा सचिवालय की तरह भारत निर्वाचन आयोग के लिए भी एक स्वतंत्र और अस्थायी सचिवालय प्रदान करने की अनुशंसा की गई है। इसके अलावा राज्य निर्वाचन आयोगों के लिए भी समान प्रावधान करने चाहिए ताकि चुनाव में उनकी स्वायत्तता और निष्पक्षता की गारंटी सुनिश्चित हो सके। इस एपिसोड में बस इतना ही। तब तक आप अपना ध्यान रखें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।